दोस्तों, हमने पहले के वीडियोस में देखा कि केमिकल बॉन्ड्स तीन प्रकार के होते हैं, आयनिक बॉन्ड्स, कोवेलेंट बॉन्ड्स और कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स, जिनमें से हमने पिछली वीडियो में आयनिक बॉन्ड्स के बारे में डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम कोवेलेंट बॉन्ड्स के सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, Covalent bond का फॉर्मेशन इलेक्ट्रॉन के समान साझे से होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन को आपस में शेयर करने से फॉर्मेशन होता है। इसकी खोज लुईस द्वारा की गई थी। कोवेलेंट बॉन्ड्स को दर्शाने के लिए सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड के रूप में लिखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन के एटम्स के बीच सिंगल बॉन्ड, ऑक्सीजन के एटम्स के बीच डबल बॉन्ड और नाइट्रोजन में नाइट्रोजन के एटम्स के बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है। कोवेलेंट बॉन्ड्स दिशात्मक होते हैं, मतलब डायरेक्शनल होते हैं। Covalent bond का फॉर्मेशन पी ब्लॉक के तत्वों के बीच या अधातुओं के बीच या अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्वों के बीच या जिनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 2.1 से कम होता है, उनके बीच Covalent bond का फॉर्मेशन होता है। ऐसे यौगिक जिनमें Covalent bond होता है वे सहसंयोजी प्रकृति के या विद्युत अनपघट्य मतलब नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। दोस्तों, chemistry बेसिक्स की कंप्लीट प्लेलिस्ट चैनल पर अवेलेबल है, उन सभी वीडियोस को जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।